आज के इस video में excel पर डेली यूज होने वाले शॉर्टकट्स लेकर आया हूं, यानी कि video में मैंने उन shortcut keys को कवर किया है जिसका यूज करके आप अपने वर्क को आसान बनाकर घंटों का काम मिनटों में कर पाएंगे। तो मैं हूं गुफरान टाइपिस्ट, बिना देरी किए चलिए आपको स्क्रीन पर ले चलते हैं। दोस्तों यहाँ पर हम अपनी excel फाइल पर आ चुके हैं। अगर आपसे कहा जाए कि बिना माउस के इस टेबल पर फिल्टर अप्लाई कर दो तो क्या करेंगे? देखिए, सबसे पहले अपनी पूरी टेबल को सेलेक्ट करना है। इसके लिए आपको इसी डेटा के बीच में कहीं पर भी क्लिक करना है। उसके बाद कंट्रोल ए को प्रेस करके इस डेटा को सेलेक्ट ऑल कर लेना है। सिलेक्शन करने के बाद अपने कीबोर्ड में control plus shift plus L यानी कि कंट्रोल और शिफ्ट के साथ एल को प्रेस करना है। बस हेडिंग में देखिए फिल्टर लग चुका है। अब अगर आपके बॉस ने कह दिया कि जो फेल बच्चे हैं उनको फिल्टर कर लो, तो देखिए पास फेल वाले इस ड्रॉप डाउन एरो पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर सेलेक्ट ऑल से टिक को हटा देना है। इसके बाद फेल पर टिक लगा देना है, फिर सिंपली ओके कर देना है। बस यहाँ पर देखिए केवल फेल वाले कैंडिडेट का रिकॉर्ड आ चुका है। इसी तरह आप फिल्टर का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको एडवांस फिल्टर का यूज़ करना नहीं मालूम है तो वीडियो आई बटन में है, आप देख लेना। ओके दोस्तों, अब अगर आपको बिना माउस के ही फिल्टर को रिमूव करना है तो देखिए सबसे पहले अपनी टेबल के बीच में कहीं पर भी क्लिक करना है, फिर वही शॉर्टकट की कंट्रोल शिफ्ट एल को दोबारा से प्रेस कर देना है। बस यहाँ पर देखिए फिल्टर रिमूव हो चुका है। अगर आपसे कहा जाए कि डेटा को सेलेक्ट करो लेकिन माउस को हाथ नहीं लगाना है, कंट्रोल ए का यूज़ भी नहीं करना है और ना ही एरो का यूज़ करना है, तो आप क्या करेंगे? देखिए पूरे डेटा को सेलेक्ट करने की एक स्मार्ट शॉर्टकट की होती है। सबसे पहले आपको अपने डेटा के बीच में कहीं पर भी क्लिक करना है। उसके बाद अपने कीबोर्ड में control plus shift plus star यानी कि कंट्रोल और शिफ्ट के साथ एट को प्रेस करना है। तो देखिए सेलेक्ट ऑल हो चुका है। यहाँ पर ये हमारे पास एक टेबल है, इसमें जो प्रोडक्ट है उनका रेट और क्वांटिटी भी दिया हुआ है। इसका टोटल अमाउंट लास्ट कॉलम में दे रखा है। अब अगर आपसे कहा जाए कि रेट वाले कॉलम में जो रेट है इसी वैल्यू के लास्ट में पीस भी ऐड कर दो, तो देखिए जैसे अब ये माउस वाले रेट पर क्लिक करते हैं, इसके बाद F2 को प्रेस करके इसको एडिट मोड करते हैं। अब यहाँ पर लास्ट में PCS यानी कि पीस लिखकर इंटर कर देते हैं।
तो यहाँ पर देखिए टोटल अमाउंट गायब हो गया, यानी कि formula रिमूव हो गया, क्योंकि एक ही सेल में टेक्स्ट और वैल्यू को मेंशन करने पर formula काम नहीं करता है। इसकी भी एक यूज़फुल ट्रिक होती है। जैसे देखिए अभी हम कंट्रोल जेड कर देते हैं। मान लीजिए अभी हमको इन सभी में पीस ऐड करना है, यानी कि वैल्यू के साथ टेक्स्ट भी मेंशन करना है। तो अभी हम इस रेट वाले कॉलम की वैल्यू को सेलेक्ट कर लेते हैं। सिलेक्शन करने के बाद कंट्रोल वन को प्रेस करके फॉर्मेट सेल ओपन करना है। अब यहाँ पर कस्टम पर आ जाना है। इसके बाद इधर देखिए जनरल को यहाँ से रिमूव कर देना है। यहाँ पर हैश मेंशन करना है। इसके बाद एक बार स्पेस देना है। इसके बाद डबल कोट्स के अंदर पी सी एस यानी कि पीस लिख देना है। अब सिंपली ओके कर देना है। बस यहाँ पर देखिए सभी वैल्यू में टेक्स्ट मेंशन हो चुका है और यहाँ पर हमारा formula भी काम कर रहा है। दोस्तों ये ट्रिक कैसी लगी कमेंट करके बताइए। मान लीजिए किसी कंपनी में इतने सारे कैंडिडेट्स वर्क करते हैं जिनकी सैलरी भी यहाँ पर दिखाई गई है। मान लीजिए कंपनी सभी कैंडिडेट को 2000 का बोनस देगी तो सैलरी और बोनस को प्लस कर देना है। जैसे देखिए अभी हम यहाँ पर इक्वल टू लगाते हैं। इसके बाद प्रवीण की सैलरी को सिलेक्ट करते हैं। इसके बाद प्लस लगाते हैं, फिर अपने बोनस को सेलेक्ट करते हैं। इसके बाद सिंपली इंटर कर देना है। बस यहाँ पर देखिए प्रवीण की सैलरी में दो हज़ार रुपये प्लस होकर ये टोटल सैलरी बन रही है। अब अगर हम इसी को नीचे तक ड्रैग करें तो देखिए प्रवीण के अलावा और किसी कैंडिडेट में बोनस अमाउंट ऐड नहीं हुआ है, यानी कि ड्रैग एंड ड्रॉप करके इसको ऐड नहीं किया जा सकता। आपसे कहा जाए कि ये बोनस अमाउंट सबकी सैलरी में ऐड करना है तो क्या करेंगे? यहाँ पर F4 का यूज़ करके एक यूज़फुल ट्रिक का यूज़ करना है। देखिए जहाँ पर अभी हमने बोनस और सैलरी को प्लस किया था उसी सेल पर डबल क्लिक करना है। अब यहाँ पर जो बोनस वाली सेल रेफरेंस है इसको सेलेक्ट करना है। अब इसको फ्रीज करने के लिए F4 को प्रेस करना है। इसका बेनिफिट ये हुआ कि बोनस वाली सेल लॉक या फ्रीज हो चुकी है। इसके बाद सिंपली इंटर कर देना है। अब इसी को पकड़कर नीचे तक ड्रैग कर देना है। बस यहाँ पर देखिए सभी कैंडिडेट्स में बोनस ऐड हो चुका है। तो दोस्तों इस तरह से आप किसी भी सेल को फ्रीज या लॉक करके वर्क कर सकते हैं। दोस्तों एम एस वर्ड पर जब कोई स्पेलिंग मिस्टेक हो जाती है तो उसी वर्ड के नीचे रेड कलर की लाइन आ जाती है, जिससे पता चल जाता है कि स्पेलिंग मिस्टेक हो चुकी है। इसी तरह अगर आपसे कहा जाए कि excel पर स्पेलिंग चेक कैसे करेंगे तो देखिए पहले अपने पूरे डेटा को सेलेक्ट करना है।
सिलेक्शन करने के बाद कीबोर्ड में F7 को प्रेस करना है। बस यहाँ पर स्पेलिंग का विंडो ओपन हो जाएगा। सिलेक्शन में जो स्पेलिंग मिस्टेक होंगी वो इसी में एक एक करके शो होती रहेंगी। अभी यहाँ पर पहले हेल्पर की स्पेलिंग मिस्टेक दिखा रहा है। दोस्तों यहाँ पर हेल्पर की सही स्पेलिंग को सेलेक्ट करना है। इसके बाद चेंज पर क्लिक कर देना है। इसी तरह आप स्पेलिंग को चेक करते हुए सही करते जाइए। ओके, यहाँ पर ये हमारा डेटा है। अभी हम फर्स्ट रो पर हैं। अगर आपको सबसे लास्ट में जाना है तो क्या करेंगे? इसके लिए भी एक शॉर्टकट तरीका होता है। जैसे अभी हमको डेटा के लास्ट में जाना है तो कीबोर्ड में कंट्रोल दबा के रखना है, फिर डाउन एरो को प्रेस कर देना है। तो देखिए अभी हम डेटा के बिल्कुल लास्ट में आ चुके हैं। अगर आपको डेटा के लास्ट में राइट साइड जाना हो तो कंट्रोल के साथ राइट एरो को प्रेस करना है। अगर आपको डेटा के ऊपर जाना है तो कंट्रोल के साथ अप एरो का यूज़ करना है। अगर आपको डेटा के लेफ्ट साइड में जंप करना है तो कंट्रोल के साथ लेफ्ट एरो को प्रेस करना होता है। ओके, अभी हमारी इस फाइल पर टोटल पाँच शीट हैं। अगर आपसे कहा जाए कि बिना माउस के अगली शीट पर जाना है तो देखिए इसके लिए आपको कंट्रोल के साथ पेज डाउन को प्रेस करना है। जितनी बार कंट्रोल के साथ पेज डाउन की को प्रेस करेंगे उतने ही Next Sheet पर जंप करते जाएंगे। इसी तरह अगर प्रीवियस शीट पर आना है तो कंट्रोल के साथ पेज अप को प्रेस करके प्रीवियस शीट पर आ जाते हैं। ओके, अगर आपको नेक्स्ट विंडो पर जाना है तो आल्ट प्लस टैब यानी कि आल्ट के साथ टैब को प्रेस करके नेक्स्ट विंडो या नेक्स्ट फाइल पर जा सकते हैं। ओके, यहाँ पर ये जो टेबल है इसके लास्ट कॉलम की वैल्यू नीचे टोटल आ रही है, यानी कि सम फार्मूले का यूज़ करके हमने इसको सम किया है। अभी हम इसको डिलीट कर देते हैं। अब अगर आपसे कहा जाए कि शॉर्टकट की से इसको सम कर दो तो देखिए जिस वैल्यू को शॉर्टकट की से सम करना हो उस वैल्यू के नीचे कर्सर ले आना है। उसके बाद shortcut key alt plus equal to यानी कि आल्ट के साथ इक्वल टू को प्रेस करना है। इसके बाद सिंपली इंटर कर देना है। बस यहाँ पर देखिए शॉर्टकट की से हमने सम कर लिया है। ओके दोस्तों, कभी-कभी ऐसा होता है कि excel पर टाइम को इंसर्ट करना पड़ता है।
इसके लिए कुछ लोग फार्मूले का यूज़ करके टाइम को इंसर्ट करते हैं, लेकिन नहीं, बल्कि मैं आपको टाइम इंसर्ट करने की शॉर्टकट की बताऊंगा। जैसे देखिए, जहां पर टाइम इंसर्ट करना हो वहां पर क्लिक करिए, उसके बाद control plus shift plus colon यानी कि कंट्रोल शिफ्ट कॉलन को प्रेस करिए, फिर इंटर कर देना है। बस यहाँ पर देखिए शॉर्टकट की से हमने टाइम इंसर्ट कर लिया है। अब इसी तरह अगर आपसे कहा जाए कि डेट को इंसर्ट करके दिखाइए तो क्या करेंगे। देखिए, जहाँ पर डेट इंसर्ट करना हो वहाँ पर कर्सर लाइए, उसके बाद कंट्रोल प्लस सेमी कॉलन यानी कि कंट्रोल के साथ सेमी कॉलन प्रेस करना है। इसके बाद सिंपली इंटर प्रेस कर देना है। बस यहाँ पर देखिए कितनी आसानी से हमने डेट इंसर्ट कर लिया है। यहाँ पर मंथ पहले, फिर डे और लास्ट में ईयर शो होता है। ओके, यहाँ पर अगर आपसे कहा जाए कि प्रोडक्ट वाले कॉलम से पहले एक ब्लैंक कॉलम चाहिए, वो भी केवल शॉर्टकट की से, तो आप क्या करेंगे। देखिए, अभी हम प्रोडक्ट वाले इस कॉलम में किसी भी सेल पर क्लिक करते हैं, इसके बाद कंट्रोल और शिफ्ट के साथ इक्वल टू को प्रेस करना है। बस यहाँ पर इंसर्ट का बॉक्स ओपन हुआ। अब यहाँ पर लास्ट ऑप्शन इंटायर कॉलम को सेलेक्ट करने के लिए केवल सी को प्रेस करना है। इसके बाद सिंपली इंटर प्रेस कर देना है। बस यहाँ पर देखिए प्रोडक्ट से पहले एक पूरा कॉलम इंसर्ट हो चुका है। ओके, अब मान लीजिए डेटा में किसी भी कॉलम को डिलीट करना हो तो दोस्तों जिस कॉलम को डिलीट करना हो उसी कॉलम में किसी भी सेल पर क्लिक करिए, उसके बाद कंट्रोल के साथ माइनस को प्रेस करना है, फिर यहाँ पर इंटायर कॉलम को सेलेक्ट करने के लिए सी को प्रेस करना है, फिर सिंपली इंटर कर देना है। बस यहाँ पर देखिए कॉलम डिलीट हो चुका है। ओके, यहाँ पर ये कुछ इम्पोर्टेंट डेटा है। अगर आपसे कहा जाए कि कॉलम नंबर सी को बिना माउस के यानी कि शॉर्टकट की से हाइड करना है, तो देखिए जिस कॉलम को हाइड करना हो उसमें किसी भी सेल पर क्लिक करिए, उसके बाद कंट्रोल के साथ ज़ीरो को प्रेस करना है। तो देखिए कॉलम सी हाइड हो चुका है। अब अगर हाइड कॉलम को अनहाइड करना है तो दोस्तों जो कॉलम हाइड है उसके पहले और बाद वाले कॉलम को इस तरह सिलेक्ट करना है। उसके बाद control plus shift plus zero यानी कि कंट्रोल और शिफ्ट के साथ ज़ीरो को प्रेस करना है। दोस्तों कॉलम अनहाइड करने में ये शॉर्टकट की कभी-कभी काम नहीं करती है। अगर ये काम ना करे तो alt plus O plus C plus U यानी कि आल्ट को दबा के छोड़ दीजिए और जस्ट ओ सी और यू को प्रेस करिए। आल्ट ओ सी यू को प्रेस करने पर हाइड कॉलम अनहाइड हो जाता है। ठीक।
दोस्तों, कॉलम को हाइड और अनहाइड करने की शॉर्टकट की आपको मालूम हो चुकी है। अब इसी तरह रो को हाइड और अनहाइड करना सीखेंगे। तो देखिए, जितनी रो को हाइड करना हो उतनी सेल या रो को सिलेक्ट करना है। सिलेक्शन करने के बाद शॉर्टकट की कंट्रोल प्लस नाइन यानी कि कंट्रोल के साथ नाइन को प्रेस करना है। तो देखिए, सिलेक्ट रो हाइड हो चुकी है। अब अगर इनको अनहाइड करना है तो हाइड रो के ऊपर से नीचे तक सिलेक्ट करना है। उसके बाद control plus shift plus nine यानी कि कंट्रोल और शिफ्ट के साथ नाइन को प्रेस करना है। बस यहाँ पर देखिए, हाइड रो अनहाइड हो चुकी है। यहाँ पर देखिए, टेबल में केवल ऊपर की सेल्स में ही डेटा फिल है। अगर आपसे कहा जाए कि बिना माउस के इसको नीचे तक फिल करना है, वो भी बिना कॉपी पेस्ट किए, तो देखिए सबसे पहले अपनी पूरी टेबल को सेलेक्ट करना है। सिलेक्शन करने के बाद कंट्रोल प्लस डी यानी कि कंट्रोल डी को प्रेस कर देना है। बस यहाँ पर ये डेटा फिल हो जाएगा। ठीक, यहाँ पर ये हमारा डेटा है। अब इसी डेटा का एक चार्ट क्रिएट करना है, वो भी केवल एक शॉर्टकट की से। तो इसके लिए सबसे पहले अपने पूरे डेटा को सेलेक्ट करना है। सिलेक्शन करने के बाद कीबोर्ड में F11 को प्रेस करना है। बस यहाँ पर देखिए चार्ट क्रिएट हो चुका है। ऊपर से आप इसकी फॉर्मेटिंग वगैरह भी कर सकते हैं। अब मैं बताऊंगा कि शॉर्टकट की से कॉलम या रो को सेलेक्ट कैसे करते हैं। तो दोस्तों, जिस कॉलम को शॉर्टकट की से सेलेक्ट करना हो उसी कॉलम में कहीं पर भी क्लिक करिए। उसके बाद कंट्रोल प्लस स्पेस यानी कि कंट्रोल के साथ स्पेस को प्रेस करना है। तो देखिए पूरा कॉलम सेलेक्ट हो जाएगा। इतनी बात आप समझ चुके होंगे। इसी तरह अगर किसी रो को सेलेक्ट करना हो तो दोस्तों जिस रो को सेलेक्ट करना हो उसी रो के किसी भी सेल पर क्लिक करना है। उसके बाद शिफ्ट प्लस स्पेस यानी कि शिफ्ट के साथ स्पेस को प्रेस करना है। तो देखिए पूरी रो सेलेक्ट हो जाएगी। यहाँ पर ये डेटा है। अगर आपसे कहा जाए कि बिना माउस के इसको सेलेक्ट करो तो देखिए फर्स्ट सेल पर आ जाना है। उसके बाद control plus shift plus right arrow को प्रेस करना है। तो देखिए साइड का पूरा डेटा सेलेक्ट हो गया। उसके बाद कंट्रोल प्लस शिफ्ट दबा के ही रखना है, फिर डाउन एरो को प्रेस कर देना है। तो देखिए सारा डेटा सिलेक्ट हो चुका है। तो दोस्तों ये वीडियो कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब किए बगैर ना जाइएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.